नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करेंगे हरियाणा सरकार की एक और जो है बड़ी उपलब्धि को लेकर, जो हरियाणा सरकार पिछले छः साल से अपनी पीठ थपथपा रही है, विपक्ष को बता रही है, हरियाणा के युवाओं को बता रही है, हरियाणा के निवासियों को बता रही है कि भाई हमने बिना पर्ची और बिना खर्ची के जो है हरियाणा के लगभग लगभग छिहत्तर हज़ार के आसपास युवाओं को रोजगार दिया है। तो इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे और मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ, क्या हरियाणा सरकार जो ये बोल रही है सही है या गलत है, कितनी इसमें बिना पर्ची खर्ची इन्होंने नौकरियां दी है, कितनी पारदर्शिता है। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। और जो भाई पहली बार चैनल पर आए, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर लेटेस्ट अपडेट के लिए आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। खर्ची पर्ची के बिना मिला रोज, रोजगार, एक तरफ हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं और दूसरी ओर हरियाणा बीजेपी के प्रवक्ता हैं या फिर ये अध्यक्ष हैं ओम प्रकाश धनखड़ जी। हरियाणा के छिहत्तर हज़ार आठ सौ सतानवे युवाओं को योग्यता के आधार पर मिली सरकारी नौकरी, ऐसा हरियाणा सरकार का कहना है। हरियाणा सरकार कह रही कि भी हमने अप्रैल 2015 से लेकर और अक्टूबर 2020 तक, अप्रैल 15 से लेकर अक्टूबर 2020 तक, यानी कि लगभग पाँच साल और तीन चार महीने के अंदर अंदर छिहत्तर हज़ार आठ सौ सतानवे युवाओं को हमने जो है योग्यता के आधार पर नौकरी दे दी। इसमें कोई पर्ची खर्ची नहीं और बहुत जल्द हम तेईस हज़ार से ऊपर ऊपर की जो भर्तियां वो भी पूरी करने जा रहे हैं। क्या हरियाणा सरकार सही कह रही है या चुनावी स्टंट है या बिना पर्ची खर्ची नौकरी मिली है नहीं मिली है? आप अपनी राय जरूर दें, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।